Hello everyone, welcome back to my channel. कार्यालय जिला शिक्षा पदाधिकारी मुजफ्फरपुर से काउंसलिंग को लेकर प्रतिवेदन जारी हुआ है, जो दूसरे चरण का काउंसलिंग है, जो दो से स्टार्ट होने वाला है। तो कल से जिस समय से प्राथमिक शिक्षा निदेशक सर के तबादले की खबर आई है, लगता है जैसे दिल दिमाग ने काम करना बंद कर दिया है। कुछ भी मतलब मन ही नहीं करता है शिक्षक नियोजन से रिलेटेड वीडियोज़ बनाने के। कंटिन्यू वही बात सोचे जा रही हूँ कैसे सब कुछ हो पाएगा, क्योंकि सर बहुत पारदर्शी तरीके से नियोजन को पूरा करवा रहे थे और इतने पारदर्शी तरीके से कि शायद लोगों को उम्मीद भी नहीं थी। लेकिन सर का तबादला हो गया, पता नहीं आगे क्या कैसे होगा, मतलब कुछ समझ में ही नहीं आ रहा है। ऐसा लग रहा है जैसे दिमाग ने काम करना ही बंद कर दिया है। तो देखी हूँ कि एक प्रति ये आया है काउंसलिंग का मुजफ्फरपुर से, तो सोची हूँ शेयर कर दूँ आप लोगों से। कल के डेट में सत्ताईस सात के डेट में आया है। काउंसलिंग की तिथि दो को दो को नगर परिषद कांटी, नगर परिषद मोतीपुर का है जिला मुख्यालय में, और चार को पंद्रह ब्लॉक का प्रखंड नियोजन इकाई औराई, बांद्रा, गायघाट, कुरहनी, कटरा, कांटी, मोतीपुर, मुसहरी, मीनापुर, मरबन, मुरौल, पारू, सरैया, साहेबगंज और सकरा का, ठीक है, जिला मुख्यालय में ही है। टोटल एक सौ छः नियोजन इकाई की संख्या है। पंचायत में भी है नौ को, नौ आठ को पंचायत नियोजन इकाई में है, एक सौ छः पंचायत नियोजन इकाई है, और पंद्रह जो है प्रखंड नियोजन इकाई और दो नगर परिषद। तो टोटल मिला के इन सभी में जितने भी नियोजन इकाई है उन सभी में एक दो में दो को होगा नगर परिषद कांटी में और नगर परिषद मोतीपुर में, और पंद्रह प्रखंड नियोजन इकाई का चार तारीख को और नौ को इसका। इसमें भी one two five six two eight का अलग अलग करके नहीं दिया हुआ है। आज शायद लेटर आए उसके बाद फिर आएगा वन टू फाइव के लिए अलग और सिक्स टू एट के लिए अलग, क्योंकि इसमें ये चीज़ क्लियर नहीं की गई है कि वन टू फाइव का कब है और सिक्स टू एट का कब है। तो जल्द ही लेटर आने वाला है। लोग सर के लिए ट्विटर कैंपेन भी चला रहे हैं और अच्छा होता, बहुत अच्छा होता अगर सर कम से कम जब तक नियोजन का कार्य चलेगा तब तक सर होते तो बहुत पारदर्शी तरीके से सब कुछ हो पाता, जैसे हो रहा था। उम्मीद भी नहीं की जा रही थी कि इतने पारदर्शी तरीके से हो पाएगा। तो बहुत ज़्यादा कल से अभ्यर्थियों के बीच में भी बहुत ज़्यादा वो है, लोग बहुत परेशान हैं। ऐसा लगता है जैसे किसी अपने को क्या बोलूँ मैं, शब्द नहीं मिल रहे हैं। चलिए मिलती हूँ फिर नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।